नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Uttarakhand previous year GK MCQ series, जिसमें हम जीके के उन क्वेश्चंस को यहां पर कवर करते हैं जो आपसे प्रीवियस ईयर के पेपरों में पूछे गए होते हैं। जैसे मैंने आपको कहा था, इस सीरीज में हम यूकेपीएससी के क्वेश्चंस को देखेंगे, UKSSSC को देखेंगे और साथ में यूपी के अंदर जो आपसे जीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको यहां पर कवर करेंगे। आज के वीडियो में यूपीपीसीएस का जो कल एग्जाम हुआ था आपका, उसमें जो जीके के क्वेश्चन आए थे और इसी तरीके के क्वेश्चन आपको उत्तराखंड में भी देखने को मिलते हैं, उन क्वेश्चंस को आज हम यहां पर एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ यहां पे कवर करेंगे। अगर आपने अभी तक इस सीरीज की पहले की क्लासेस को नहीं देखी है, ये हमारी तेईसवीं क्लास है। अगर इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है आप उनको प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और इन्हें सबसे पहले से लेकर आखिर तक कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। यानी कौन सी घटना पहले घटी उसको आपने पहले रखना है और उसके अनुसार इनको अरेंज करना है। तो चलिए इनको अरेंज करते हैं। सबसे पहले इनकी डेट देख लेते हैं, कौन सी घटना कब घटी। प्रारूप समिति का गठन यह होता है उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। दूसरा है भारतीय संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित, यह किया गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान के प्रवृत्त होने की तिथि यानी पूर्णतः लागू कब किया गया, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। और संविधान सभा की पहली बैठक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। यानी सबसे पहले ये वाली घटना घटी नाइनटीन फोर्टी सिक्स की, यानी चार, उसके बाद ये वाली घटना घटी आपकी एक, उसके बाद ये वाली घटना घटी यानी कि नंबर दो, और उसके बाद नंबर तीन वाली घटना घटी। चार एक दो तीन, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से आपको आइडिया हो जाता है किस तरीके से आप क्वेश्चंस को यहां पर पैटर्न आपसे पूछा जाता है, कितने डीप क्वेश्चन आपके बनते हैं और जीके के कौन-कौन से नए क्वेश्चन अब पूछे जाने लगे हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो यहां पर एक तरफ दर्शन दिए गए हैं और एक तरफ उनके प्रवर्तक या प्रचारक दिए गए हैं। वैश्विक दर्शन का प्रतिपादक या प्रचारक कौन था, तो क्या पतंजलि है, तो ये गलत है। वैश्विक दर्शन के जो प्रतिपादक थे वो ऋषि कणाद थे या कर्णव थे, ठीक है।
दूसरा है उत्तर मीमांसा दर्शन। उत्तर मीमांसा दर्शन के जो प्रचारक थे वो कपिल नहीं थे, उत्तर मीमांसा के थे बादरायण, ठीक है। तीसरा है मीमांसा, जो हम पूर्व मीमांसा कहते हैं, तो इसके कण्व नहीं थे, इसके कौन थे? जैमिनी। हमसे सही वाला पूछा है, ऑप्शन डी इसका सही है। न्याय दर्शन के प्रतिपादक गौतम थे, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। पतंजलि किसके प्रतिपादक थे? योग दर्शन के। कपिल मुनि किसके थे? ये थे आपके सांख्य दर्शन के, इनको भी याद रखना है, ठीक है। पंचायतों के समस्त चुनावों का संचालन कौन करता है? कई बार इस क्वेश्चन को हमने देखा है, जो पंचायत के चुनाव होते हैं, दो बातें हैं, एक है इनको करवाने का निर्णय और एक है इन चुनावों को करवाना। करवाने का जो निर्णय होता है वो स्टेट गवर्नमेंट का होता है, राज्य सरकार लेती है, और चुनाव करवाता कौन है? राज्य निर्वाचन आयोग। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। दोनों क्वेश्चन बनते हैं। पंचायत चुनाव कराने का निर्णय कौन लेता है? ये आयोग नहीं लेता, यहां पर स्टेट गवर्नमेंट यानी राज्य सरकार लेती है। करवाएगा कौन? राज्य निर्वाचन आयोग। एक और क्वेश्चन बना था, उत्तराखंड के अंदर आया था, इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन था, किस अनुच्छेद के तहत जो निर्वाचन आयोग है ये चुनाव करवाता है, या राज्य निर्वाचन आयोग कौन से आर्टिकल के तहत गठित किया है, इस तरीके से। तो 243 आप जानते हैं ग्राम पंचायतों से संबंधित है। 243 के कई सारे सब पार्ट्स हैं, जैसे 243 ए बी सी डी, इस तरीके से। जो 243 का है इसके तहत राज्य निर्वाचन आयोग पंचायत चुनावों को करवाता है, ठीक है। 243 डी में आप जानते हैं, ये भी पेपर में आया है, इसमें पंचायतों में आरक्षण की व्यवस्था है, ठीक है। नेक्स्ट है, वैदिक कालीन प्रशासन में भाग दुहा अधिकारी कौन होता था? तो देखिए, वैदिक काल के अधिकारियों के नाम आपसे पूछे जाते हैं, कौन व्यक्ति किस क्षेत्र का अधिकारी होता था। तो एक ऐसा ही अधिकारी है भाग दुहा, ठीक है। कहीं पर इसका नाम भाग दूग लिखा गया है, तो दोनों एक ही बात है। वैदिक काल का जो भाग दुहा अधिकारी है यह राजस्व कर जमा करने वाला अधिकारी होता था, इसको आपने याद करना है, ठीक है। और कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर शब्दावली है वैदिक काल की जो आपको याद करने हैं। एक होता है महिषी। ये क्या होती थी वैदिक काल में? राजा की पत्नी को महिषी बोला जाता था, ठीक है। एक है सूत, ये किसको कहते थे? जो राजा का सारथी होता था उसे सूत बोला जाता था वैदिक काल में, ठीक है। जो कोष अध्यक्ष होता था, कोषाध्यक्ष होता था, उसे संग्रहित बोला जाता था, इसको भी याद करना है। और जो टैक्स वसूलने वाला होता था, कर अधिकारी, उसे बोला जाता था भाग दुहा, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। जो वन का अधिकारी होता था, जंगलों का अधिकारी होता था, उसे गौविकृत बोला जाता था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी जो याद रखेंगे, ठीक है। मिलिंद पनोहो, राजा मिलिंद और एक बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है।
वह बौद्ध भिक्षु कौन थे? तो देखिए एक फेमस किताब है मिलिंद पन्हो। इस किताब में एक यूनानी राजा था, हिंदी यूनानी शासक मिंडार, जिसको यहां पर मिलिंद लिखा गया है, ठीक है। मिंडार और एक बौद्ध भिक्षु के बीच में संवाद होता है और उनके संवाद का संकलन एक किताब में किया गया जिसका नाम है मिलिंद पनोह, यानी मिलिंद के प्रश्न। वो बौद्ध भिक्षु कौन थे जिनके साथ इसका संवाद हुआ? उनका नाम था नागसेन। ऑप्शन सी सही आंसर यहां पर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, यूक्रेन का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक केंद्र कौन सा है? तो ये क्वेश्चन भी कल के एग्जाम में आपसे पूछा गया था। करंट अफेयर का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। काफी समय से यूक्रेन और रशिया चर्चा में है, हो सकता है उत्तराखंड में भी ये क्वेश्चन रिपीट हो जाए। जो यूक्रेन है कोयला का, यहां पर इसका सबसे बड़ा अगर हम उत्पादक केंद्र की बात करें तो वो है डोनबास। और जो रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध भी चल रहा है, दो क्षेत्रों पर रशिया अपना अधिकार मानता है, एक उनमें से है डोनबास, दूसरा है लुहांस्क, ठीक है। तो डोनबास आपको याद करना है, कोयला उत्पादक का सबसे बड़ा क्षेत्र है यूक्रेन का, ठीक है। पूरे यूक्रेन में जितना कोयला होता है उसका 90% अकेला यहीं से होता है और यही एक मुख्य क्षेत्र है युद्ध का, इसलिए आपके लिए करंट अफेयर का काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट है, the challenge of world poverty पुस्तक किसने लिखी है? तो काफी फेमस किताब है the challenge of world poverty. इस किताब को लिखा है गुन्नार मिर्डल ने। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। और इस गुन्नार मिर्डल को लेकर एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है इकोनॉमिक्स को लेकर के, इंडियन हिस्ट्री को लेकर के। हम पंचवर्षीय योजना पढ़ते हैं, आप जानते हैं योजना आई थी जिसको बोला गया था रोलिंग प्लान, ठीक है, अनवरत योजना जिसको बोलते हैं। अनवरत योजना इन्हीं के द्वारा प्रतिपादित करी गई थी, ठीक है। जब मोरारजी देसाई की सरकार आती है, जनता पार्टी की सरकार आती है, वो पंचवर्षीय योजना को खत्म कर देते हैं और रोलिंग प्लान को शुरू करते हैं। तो रोलिंग प्लान किसने प्रतिपादित किया? इसी गुन्नार मिर्डल ने प्रतिपादित किया और इसी की एक किताब है the challenge of world poverty. इसकी एक किताब और है जो आपसे रेलवे में पूछी गई थी, एशियन ड्रामा। ये किताब किसकी है? वो भी मिर्डल की है, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको के बीच सीमा पर स्थित नदी कौन सी है? तो अमेरिका और मैक्सिको इनके बीच में कौन सी सीमा है ये आपने बताना है, कौन सी नदी यहां पर बॉर्डर बनाती है। तो रियो ग्रांडे नदी जो है ये यहां पर बॉर्डर बनाती है अमेरिका और मैक्सिको के बीच में। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, कल वाले एग्जाम में आपसे पूछा गया था।
निम्नलिखित में से कौन सा संगठन दिल्ली में वायसराय हार्डिंग पर बम फेंकने के लिए उत्तरदायी था? तो देखिए, भारत का वायसराय उस समय था हार्डिंग। घटना है 1912 की, ठीक है। हार्डिंग के ऊपर बम फेंका गया था, जिसमें मुख्य योगदान रास बिहारी बोस का था। पूरी योजना उनकी थी। उनके साथी थे सचिंद्र सन्याल, इसके अलावा कई सारे व्यक्ति उनके साथ थे, जिसमें बसंत कुमार थे, अमीर चंद थे, कई सारे लोग थे। लेकिन मुख्य रणनीतिकार कौन थे? रास बिहारी बोस। बम फेंका गया था 1912 में और इस पूरे घटनाक्रम को दिल्ली षड्यंत्र केस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। किस संघ के लोग इसमें शामिल थे? युगांतर संघ के, युगांतर जो पार्टी थी इसके लोग इसमें शामिल थे। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। अभी तक सिर्फ इतना पूछा जाता है हार्डिंग के ऊपर बम कब फेंका गया? 1912 में फेंका गया। कौन मुख्य योगदान करता थे इसमें? रास बिहारी बोस। उनके साथ ही कौन है? सचिंद्र सन्याल। और किस किस को इसमें फांसी दी गई इस दिल्ली षड्यंत्र केस में? तो इसमें बसंत कुमार को दी गई, अवध बिहारी को दी गई, इसके अलावा अमीर चंद को दी गई। रास बिहारी बोस यहां से निकलकर जापान चले जाते हैं। ये पूरा घटनाक्रम था। लेकिन अब आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया, ये जो सारे लोग थे किस संघ से जुड़े हुए थे? युगांतर संघ के थे। इसको भी याद करेंगे, ठीक है। बंगाल में एक फेमस समिति बनती है, अनुशीलन समिति, काफी क्रांतिकारी समिति थी। इस समिति के जो संस्थापक थे अरविंद घोष, बारिंद्र घोष, ये इसके संस्थापकों में से एक थे। कुछ समय के बाद इनका मतभेद हो जाता है अनुशीलन समिति के कुछ सदस्यों से और एक अलग ये संगठन बना लेते हैं जिसका नाम रखा जाता है युगांतर, और इसी के लोग शामिल थे बम फेंकने में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में जनसंख्या स्थायित्व का लक्ष्य किस वर्ष तक निर्धारित किया गया है? तो भारत की जनसंख्या में स्थायित्व लाने का जो लक्ष्य रखा गया है सरकार के द्वारा 2045 तक रखा गया है, ऑप्शन बी। भारतीय जैविक डेटा केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो जो जैविक डेटा केंद्र है भारत का पहला है और इसे हरियाणा के फरीदाबाद में स्थापित किया जा रहा है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। उत्तराखंड में भी ऐसे ही आपके जो पहली चीजें होती हैं भारत में वो आपको पूछी जाती हैं, तो इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, माउंट न्यूमैन निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो माउंट न्यूमैन की बात करें, यह आपके ऑस्ट्रेलिया में है और ऑस्ट्रेलिया आप जानते हैं बॉक्साइट का एक काफी फेमस उत्पादक है। तो ये जो माउंट न्यूमैन है ये भी बॉक्साइट खनिज के लिए फेमस है। खनिजों से रिलेटेड क्वेश्चन भी आयोग यहां पर पूछता रहता है। प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही काल अनुक्रम है? यानी किसने भारत पर पहले आक्रमण किया वो क्रम आपने बताना है। इनमें से अगर हम बात करें, सबसे पहले भारत पर यूनानियों ने आक्रमण किया, उसके बाद शक यहां पर आए और अंत में कुषाणों का यहां पर आक्रमण हुआ। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, ये इसका सही क्रम है, ठीक है।
सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश का त्यागपत्र संबोधित होता है, यानी जो सुप्रीम कोर्ट है अगर इसके कोई जज अपना यहां पर इस्तीफा देते हैं तो किसको देंगे? तीन यहां पर कंडीशन होती है सुप्रीम कोर्ट से किसी भी जज को अपने पद से सेवामुक्त करने की। पहली कंडीशन है जज की उम्र पैंसठ वर्ष के ऊपर हो जाए, जैसे ही ऊपर हो जाएगी सेवामुक्त हो जाते हैं। दूसरी कंडीशन है जज खुद अपना त्यागपत्र दे दे और अपना त्यागपत्र देते हैं राष्ट्रपति को। और तीसरी कंडीशन है जो संसद के द्वारा महाभियोग लगाया जाए और जज को यहां से राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाए। तो ये तीन कंडीशन है। त्यागपत्र किसको देगा? राष्ट्रपति। नियुक्ति भी राष्ट्रपति करते हैं। महाभियोग संसद लगाती है, लेकिन महाभियोग में जब वो गलत साबित हो जाते हैं, उन पर आरोप सिद्ध हो जाते हैं, तो हटाने का भी काम कौन करेंगे? राष्ट्रपति करते हैं। ठीक है। भारत के किस भाग में हांगुल नाम का हिरण पाया जाता है? तो हांगुल भारत में पाया जाता है जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन बी। संगीत की टप्पा शैली निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के दरबार में परिष्कृत और विकसित हुई थी? तो देखिए संगीत की एक और शैली है टप्पा शैली, ये विकसित हुई आपके मुगल सम्राट था मोहम्मद शाह, जिसको रंगीला के नाम से भी जाना जाता है, जिसके काल में फारस का जो शासक था नादिर शाह, उसने आक्रमण किया था। तो मुगलों के काल में ये किस राजा के काल में हुआ, क्वेश्चन बनते रहते हैं। ये कल वाले एग्जाम में आपसे पूछा गया था। टप्पा शैली संगीत की है, मोहम्मद शाह के काल में ये अपने चरम पर पहुंची, इसको याद रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक आपका अभिकथन और एक आपका कारण है। आपने बताना है ऑप्शन के अनुसार कौन सा आंसर यहां पर सही है। चलिए पहले देखते हैं कथन को। कथन है राष्ट्रपति संसद का भाग है और इसका कारण दिया गया है संसद के दोनों सदन द्वारा जो पारित विधेयक है, जब राष्ट्रपति की सहमति होती है उसके बिना वो कानून नहीं बन सकता, यानी राष्ट्रपति की सहमति के बिना कानून नहीं बन सकता। और इसीलिए क्योंकि जो भी कानून बनेगा संसद से पारित होना अनिवार्य है, संसद से पारित होने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर भी अनिवार्य हैं, क्योंकि राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग है। तो यहां पर कथन भी सही है और कारण भी सही है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। मध्याह्न योजना भोजन योजना को पीएम पोषण योजना में किस वर्ष पुनर्निर्मित किया गया? तो मध्याह्न भोजन योजना यानी मिड डे मील की यहां पर बात हो रही है। मिड डे मील योजना की आप जानते हैं नाम बदल दिया गया है, इसका नाम अब पीएम पोषण योजना कर दिया गया है। ये नाम परिवर्तन कब हुआ, ये क्वेश्चन बना है। ये परिवर्तन हुआ था 2021 में। ठीक है, जो मिड डे मील योजना है इसकी शुरुआत होती है उन्नीस सौ पिचानवे में, अब इसका नाम बदल दिया गया है, इसका नाम 2021 में बदल दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, भारत का प्रथम नेशनल सेंटर मरीन बायोडाइवर्सिटी कहाँ स्थित है? तो नेशनल सेंटर मरीन बायोडाइवर्सिटी यानी कि पहला राष्ट्रीय समुद्री जैव विविधता केंद्र भारत का ये पहला है और इसे स्थापित किया गया है गुजरात के जामनगर में। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, जल रोकथाम एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम को निम्नलिखित में से किस वर्ष बनाया गया था? तो जल प्रदूषण के लिए अधिनियम बनाया गया 1974 में और वायु प्रदूषण के लिए 1981 में। दोनों को आपने याद करने हैं, दोनों क्वेश्चन पूछे जाते रहते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी सीरीज है Uttarakhand GK previous year question series, जिसमें हम उत्तराखंड और यूपी के अंदर जो आपसे जीके के क्वेश्चन पूछे गए होते हैं, जो आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, सिलेक्टेड क्वेश्चंस को यहाँ पर पूरी डिटेल के साथ हम कवर करते हैं। आज हमने इस सीरीज का तेईसवां पार्ट यहाँ पर कवर किया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, क्लास अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और साथ में आपका कितना स्कोर रहा वो भी आप कमेंट में कर सकते हैं। Thank you friends.